Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है their true feelings towards you. उनकी किस तरीके की feelings है आपके लिए। आप किसी के लिए भी ये देख सकते हो कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं या क्या feelings है, आपसे क्या कहना चाहेंगे। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आ रहा है यहाँ पे टेम्परेंस, सेजिटेरियस एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है six of cups, okay. Memories है, नॉस्टैल्जिया है या चाइल्डहुड फ्रेंड भी हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा हायरोफेंट, टॉरस एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ सॉर्ड्स, ओके। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स। इसको क्लैरिफाई कर लेते हैं, द एम्प्रेस, ओके। तो यहाँ पे जो है चाहे मेल हो चाहे फीमेल अपने जेंडर से रेजोनेट करना। यहाँ पे मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि आपका चाइल्डहुड फ्रेंड या जैसे आप ट्यूशन में जाते थे, कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाते थे या इस तरीके से कि मतलब आप बचपन से जानते हो या काफ़ी यंग एज से एक दूसरे को जानते हो या इस या स्कूल का जो है वो कनेक्शन भी हो सकता है। तो ये पर्सन जो है वो आपको हमेशा से पसंद करते थे, लेकिन वो जो नाइन ऑफ सॉर्ड्स जो आया था वो इसी वजह से आया था कि वो ओवर थिंक करते हैं कि आप में एम्प्रेस वाली क्वालिटी है, जो भी जेंडर हो, तो आप दिखने में अच्छे हो, आप में क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा, या एक ऐसे कह सकते हैं कि आप उनकी लीग से अलग हो या हायर हो लीग में। जैसे होता है कि भाई फाइनेंशियल बैकग्राउंड होता है, घर गृहस्थी होती है, कम्युनिटी होती है, बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे समाज में जो डिस्क्रिमिनेशन करने के लिए यूज़ करी जाती है। हर देश में हर जगह पे ये सब होता है, ठीक है। तो ये कोई नई बात नहीं है और हमेशा से होता आया है। तो वो चीज़ जो है वो उनके दिमाग में है कि कहीं आप रिजेक्ट ना कर दो, और अगर रिजेक्ट अगर मान लो उन्होंने अपने रिलेशनशिप की या love feelings आपको बोली तो वो जो है आपसे दोस्ती टूट जाएगी या आपसे जो भी हाई हेलो है या एक अच्छी जो रेप्यूटेशन है आप दोनों के बीच में, बॉन्डिंग कह सकते हैं, तो वो चीज़ जो है वो हट जाएगी। तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे। हालांकि ये पर्सन बहुत पेशेंटली हो सकता है ये पर्सन आपको पिछले पाँच साल से जो है वो अप्रोच करना चाहता है या पसंद करते हैं रोमांटिकली, लेकिन आपसे बोल नहीं पा रहे, इसी वजह से जो है ऐसी एनर्जी है। उनके मन में ये चीज़ रहती है कि आप जो है आ, मतलब किसी जैसे होता है ना कि एक हाई फाई घर में जो है वो शादी करोगे या आपके पेरेंट्स का यही सपना होगा, तो पता नहीं मैं फिट हो भी पाऊंगा या नहीं, या फिर जो है जैसे हो सकता है कि कोई जैसे किसी और कंट्री से बिलोंग कर रहा है, आप किसी और कंट्री से बिलोंग कर रहे हो, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ पे हैं। तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे, इस वजह से ये पर्सन ओवर थिंक करते हैं। उनकी feelings में ये है कि वो आपको एक हाई पेडेस्टल पे देखते हैं और आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं। ये पर्सन जो है काफ़ी एक्साइटमेंट महसूस करते हैं आपके आसपास, थोड़ा पैशन भी महसूस करते हैं। उनके मन में ये चीज़ रहती है कि मैं अपने इमोशंस को ना दिखाकर एक्शंस में किसी न किसी तरीके से आपको जीत लूँ, जो आप ही जो है, जो व्यूअर है वो जो है उस पर्सन को एज it is accept कर ले। तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे कि मतलब पहल जो है वो आपकी तरफ से हो जाए।
ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। जस्टिस लीब्रा एनर्जी है, तो बहुत ही बैलेंस तरीके से वो आपके पास बढ़ना चाह रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा फाइव ऑफ कप्स, ओके, इसको क्लैरिफाई भी करते हैं। नेक्स्ट आ रहा स्ट्रेंथ, फोर ऑफ पेंटिकल्स और नेक्स्ट आ knight of swords, king of swords sorry. तो यहाँ पे ये एनर्जी है कि ये पर्सन जो है वो ये सोचते हैं कि हो सकता है आपने अपने जो व्यूअर हो, जो आप देख रहे हो, आपने अपनी लाइफ में किसी को लूज किया हो, कोई दादी बाबा इस तरीके से, या लव्ड वन जो है वो लूज किया हो, तो वो नहीं चाहते हैं कि आपको वो जो है इस समय तंग करे या फिर जो है थोड़ा सा फोर्स करे कि इस तरीके की feelings को एक्सेप्ट करे। तो आप काफ़ी ज़्यादा हाइबरनेशन वाले मोड में हो, तो वो नहीं चाहते कि आप उन्हें कट ऑफ कर दो। कुछ ऐसी सिचुएशन है तो समय लेना चाहते हैं अपनी feelings को आपके सामने कन्फेस करने के लिए। उसके लिए जो है स्ट्रेंथ लगेगी और ये पर्सन जो है वो चीज़ करने की इच्छा रखते हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। एस ऑफ सॉर्ड्स, सच तो वो बताना चाहते हैं आपको। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स, आपके साथ एक न्यू शुरुआत करना चाहते हैं, एक एक्साइटमेंट लेवल है, एक न्यू शुरुआत जो बिल्कुल आ, बिल्कुल ही नई हो। आपने दोस्ती रखी, उन्होंने भी दोस्ती रखी, लेकिन उससे ज़्यादा भी जो है वो देखना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टेन ऑफ कप्स, तो आपको वो इसी तरीके से देखते हैं, एक हैप्पी फैमिली, एक इस तरीके से एनर्जी है। और लास्ट में आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ कप्स भी आया है। तो ये पर्सन आपके साथ एक न्यू बिगनिंग को शुरू करने की इच्छा रखते हैं, लेकिन उसके लिए एफर्ट्स लगेंगे। वो एफर्ट्स भी लगाने को तैयार है, लेकिन उनके मन में डाउट यही है कि कहीं आप जो है इस पर्सन को रिजेक्ट ना कर दो, या आपके सर्कमस्टांसेस जो है वो ज़्यादा अलाउ नहीं कर रहे हैं इस समय, तो वो जो है इस समय प्रेजेंट सिचुएशन में या इस पर्टिकुलर मंथ्स में जो है वो, या छः से सात महीने के बाद जो है वो आपको ये सब कहे। और लास्ट में आ रहा लवर्स आ रहा है, ये पर्सन रोमांटिक रिलेशनशिप रखते हैं, लेकिन एट ऑफ सॉर्ड्स भी आया है। बहुत सारी चीज़ें वो अपने आप में ओवर थिंक करते रहते हैं, सोचते रहते हैं और उसको इस हिसाब से ही आगे चलते हैं। तो ऐसी एनर्जी भी यहाँ पर एग्जिस्ट करती है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं यहाँ पे। तो पहला ये आया है, यहाँ पे वो आपको देखते हैं तो खुशी महसूस करते हैं, ऐसी एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। चलिए देखते हैं एक और कार्ड देख लेते हैं आपके लिए। यहाँ पे एक डेप्थ है, तो वो जो डेप्थ है ना वो ही उनको एक तरीके से मदद देती है या करेज, मतलब एक हिम्मत देती है कि वो आपका वेट करें। तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते क्या आ रहा है। When you pass from this world, you take nothing with you but your soul and memories you have shared with those you love. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आप जो भी टाइम स्पेंड करते हो, मेमोरीज क्रिएट करते हो, वही चीज़ आपके साथ जाती है, बाकी सब कुछ जो है वो यहीं रह जाता है। नेक्स्ट आ रहा है look deep Look deep within your heart and you will feel my love, my love for you is as deep as ocean. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि love जो है वो इस तरीके का है जैसे ओशन होता है वैसे जो है वो love है उनका, वो आपके लिए वेट करेंगे। ये इस तरीके की एनर्जी है, जो भी जेंडर हो। आपको भी थोड़ा सा देखना है कि सामने वाला आपसे क्या एक्सपेक्ट करता है और अपनी परेशानियों को असाइड करके आप उनके साथ आ जाओ, क्योंकि आपका एक फ्यूचर ब्राइट है इस पर्सन के साथ, तो आपको डाउट करने की ज़रूरत नहीं है कि क्या है क्या नहीं है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं आपके लिए। तो पहला आ रहा है आपके लिए, it will not be an easy path. तो हो सकता है जैसे मैंने कहा कि डिफरेंसेस है, माउंटेन्स आया कि डिफरेंसेस है आप दोनों के बीच में, इस वजह से जो है उन्हें ऐसा लगता है कि ये इतना ईजी पाथ नहीं होगा, लेकिन वो कोशिश ज़रूर कर सकते हैं और आप भी कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है blowing kiss, unconditional love, giving and receiving fairness, love, affection and return. तो यहाँ पे यही एनर्जी है कि आपके लिए वो इसी तरीके से फील करते हैं और आपको भी ये समझना चाहिए कि ये पर्सन की जेन्युइन feelings है, उसको निगलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि समय निकल जाने के बाद रोने का कोई मतलब होता नहीं है। तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स आपके लिए। एक यहाँ पे जो है एक बिग येस पे आया है जो कि बर्थ को दिखा रहा है। अब बर्थ जो है वो लिटरल बर्थ भी हो सकती है, कोई न्यू आइडिया, बिजनेस, जॉब, इस तरीके की चीज़ भी हो सकती है। यहाँ पे marriage के पूरे पूरे चांसेस है। यहाँ पे राइट पाथ पे आप जा रहे हो, आपको डरना नहीं है। सनशाइन है और यहाँ पे एक वायलन भी आया है। blessings के ऊपर जो है वो एक लीफ आई है, मेपल लीफ आई है। तो हो सकता है आ, कि ऑटम सीजन हो, तो ऑटम सीजन में जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो तो ऑटम सीजन जब हो तो ये चीज़ आपकी ज़िंदगी में blessings आ सकती है। तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे। चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ सॉन्ग। तुझ में रब दिखता है, ये काफ़ी हेजिटेंट पर्सन होंगे, इस तरीके की एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा भागे रे मन चमेली मूवी का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.